नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विशाल, मैं रिसर्च एनालिस्ट हूँ Stockbox टेक्नोलॉजीज में। आप सबका स्वागत है Stockbox के Business Standard एनालिसिस वीडियो में। यहाँ पर हम डिस्कस करते हैं बिजनेस न्यूज़पेपर्स। स्पेसिफिकली अब हम Business Standard के साथ फाइनेंशियल एक्सप्रेस को भी इंक्लूड कर रहे हैं हमारे एनालिसिस में। तो यहाँ पे हम लोग फाइनेंशियल, इकोनॉमिक्स एंड बिजनेस से रिलेटेड सारे न्यूज़ को एनालाइज करेंगे, उनके कॉज और इफेक्ट को इवैल्यूएट करेंगे। तो यहाँ पे हम सारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स कवर करेंगे सिर्फ, और जितने भी मैं बोलूँगा काम के आर्टिकल्स नहीं है उन्हें यहाँ अवॉइड करेंगे। शुरुआत कर रहा हूँ मैं सबसे पहले आर्टिकल से। Wealth of richest 185 Indians surges past 1 trillion dollar mark, one woman in the top 10। India में जो टॉप 185 सबसे अमीर लोग हैं ना, इनका वेल्थ करीब 50% बढ़ गया है पिछले दो सालों में सिर्फ। यस, अब ट्रिलियन डॉलर मार्क भी क्रॉस कर चुके हैं, 1.19 ट्रिलियन डॉलर का मार्क क्रॉस कर चुके हैं। मंडे को फॉर्च्यून इंडिया की रिपोर्ट आई है इसमें, और ये है सारे डॉलर बिलियनर्स, मतलब इनका वेल्थ डॉलर में करीब 8000, अगर आप देखें तो 1 बिलियन डॉलर है और रुपी में 8400 करोड़ से ज्यादा है ओवरऑल। तो यहाँ पे रिमार्केबल ग्रोथ देखने को मिल रही है, डिस्पाइट ग्लोबली बहुत सारे चैलेंजेस हैं, इकोनॉमिक चैलेंजेस, लेकिन तब भी 5% तो रुपया ही हमारा डेप्रिशिएट कर गया है। तो डॉलर के अगेंस्ट आप देखिए फिर भी ये इतना ग्रो कर चुके हैं कि इंडिया के जो डॉलर बिलियनर्स हैं, अब इंडिया की 33 जीडीपी के 33.8% के इक्विवेलेंट इनकी नेटवर्थ हो चुकी है। और यहाँ पे 29 नए एंट्रेंट्स आए हैं इसमें अलग अलग सेक्टर्स से, जैसे एफएमसीजी हो गया, इसके अलावा फार्मास्यूटिकल्स, टेक्नोलॉजी। तो यहाँ पे हम ये देख रहे हैं कि इंडिया ओवरऑल मुंबई में <clears throat> बीजिंग से ज़्यादा बिलियनर्स रहते हैं। ये एक इंडिकेटर है कि इंडिया में इतने तेज़ी से बिलियनर्स क्रिएट हो रहे हैं, मतलब इकोनॉमिक ग्रोथ ओवरऑल सही है तो बिजनेसेस भी ग्रो कर रहे हैं, बट इंडिविजुअल बिजनेसेस ओनर जो हैं ये बहुत ज़्यादा ग्रो कर जा रहे हैं ओवरऑल। तो इंडिया में कंपनीज इतनी बड़ी बड़ी नहीं है, अगर आप देख लो दुनिया की सबसे बड़ी कंपनीज कौन सी है इंडिया में, टॉप 30 में कोई कंपनी आती है पूरी दुनिया के टॉप 30 टॉप 50 कंपनीज में अगर आप देखें इंडिया की कंपनीज ही आएंगी, लेकिन इंडिया के बिलियनर्स टॉप 1 2 3 4 5 सब में आ जाते हैं। तो ओवरऑल हमें देखने को मिलता है कि ये इंडिया में एक ही आदमी अगर एक बिजनेस कर रहा है तो वो दूसरा बिजनेस भी कर लेता है बहुत अच्छे से, तीसरा भी कर लेता है, वो कंग्लोमरेट बनाने में बड़ा सक्सेसफुल रहता है ओवरऑल। तो यहाँ पे वेल्थ एक ही इंसान के पास अक्यूमुलेट हो जाती है सारे बिजनेसेस में से, ये एक प्रॉब्लमेटिक चीज है ओवरऑल। बाकी कंट्रीज में आप क्या देखेंगे कि ये कंपनी इस चीज में स्पेशल स्पेशलाइज करती है, इस चीज में, इस चीज में, इस चीज में। इंडिया में ऐसा नहीं है। इंडिया में ये बिजनेसेस ऐसे हैं कि इन्होंने मोनोपोली काफी ज्यादा क्रिएट हो जाता है या ओलिगोपोली बन जाता है कि जहाँ पे 3 से 4 प्लेयर्स हैं और वो आराम से कई सालों तक डोमिनेट करते हैं उस मार्केट में, नए प्लेयर्स को नहीं आने देते। तो ये ओवरऑल मैं कहूँगा एक पॉजिटिव नहीं नेगेटिव स्टेटमेंट की तरह नजर आता है, but maybe I am wrong.
अगला आर्टिकल है WazirX के बारे में। देखिए India में जितने भी क्रिप्टो इन्वेस्टर्स या ट्रेडर्स हैं, उन्हें मैं बोल दूँ WazirX काफ़ी फ़ेमस India के सबसे बड़े मैं बोलूँगा ब्रोकर्स क्रिप्टो एक्सचेंज में से एक था, जहाँ से करीब 2000 crore के लोगों के जो फंड्स थे वो चोरी हो गए उनके वॉलेट से। यस एंड इनमें से सिर्फ़ शायद 50 से 60 परसेंट ही वापस मिल पाएँगे बड़े मुश्किल से। तो ओवरऑल लोगों ने अपना आधा पैसा ऐसे ही खो दिया। तो प्लीज़ बहुत कॉशियस रहें, अभी क्रिप्टो India में रेगुलेटेड नहीं है, लोगों को गवर्नमेंट की तरफ़ से कोई हेल्प नहीं मिलने वाला इसमें, एंड इंडस्ट्री भी वेट कर रही है कि गवर्नमेंट की तरफ़ से कोई रेगुलेशन आए, तो ये बहुत बड़ा लॉस है लोगों के लिए। एंड इससे बहुत कुछ सीखने को भी मिलता है हमें कि कैसे इन्वेस्टमेंट्स जब आप ऐसे रिस्की एसेट्स में करें तो बहुत ही सोच समझ के करें, क्योंकि आपका इन्वेस्टमेंट नहीं, आपका जो वॉलेट बैलेंस है वो भी पूरा जीरो हो सकता है। आते हैं अगले आर्टिकल पे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिएगा। India के chief economic adviser CEA V Anantha Nageswaran ने मंडे को वार्निंग दी है। यस, इन्होंने फाइनेंशियल markets के ग्रोइंग स्वे के बारे में बोला है। इसका मतलब क्या होता है, भाई क्या बात कर रहे हैं, एक बार जानते हैं। इन्होंने वार्निंग दी है कि जो फाइनेंशियल markets है ना, ये बन चुके हैं हमारी इकोनॉमी से भी ज्यादा बड़े, मतलब हमारा Stock market India में हमारी इकोनॉमी से ज्यादा बढ़ चुका है, बड़ा हो चुका है। ये नेचुरल है लेकिन रीजनेबल नहीं है ओवरऑल। और जो प्रायोरिटीज है फाइनेंशियल मैक्रो MARKET की, वो ये है कि वो डोमिनेट करे मैक्रो इकोनॉमिक आउटकम्स को। India में जो 2047 की बात करता है इस वक्त, इसे ऐसे ट्रेंड अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि हमने देखा है कि डेवलप्ड कंट्रीज जैसे यूएसए, यूके, यूरोप में क्या हुआ है, जिन कंपनीज ने, कंट्रीज ने इस तरीके की पॉलिसीज देखी जहां पे ओवरऑल फाइनेंशियल markets को देखकर मैक्रो इकोनॉमिक पॉलिसीज बनाई गई सारी। तो जो डोमिनेंस है ना फाइनेंशियल MARKET का ओवर पॉलिसी, इसी को बोला जाता है फाइनेंशियलाइजेशन। फाइनेंशियलाइजेशन का मतलब क्या होता है कि आप जितने भी India में या कोई भी कंट्री में कुछ भी जब आप नया पॉलिसी बनाते हो, इकोनॉमिक पॉलिसी स्पेसिफिकली, आप देखते हो कि Stock market पे क्या असर आएगा, Stock market कहीं क्रैश तो नहीं हो जाएगा। जब इतना कंसर्न आप Stock market के बारे में हो जाते हो ना, तो आप कभी भी लॉन्ग टर्म कुछ बढ़िया नहीं कर सकते हो। शॉर्ट टर्म अगर आप किसी को खुश रखना चाहते हो ना, तो हो सकता है कि जरूरी नहीं है कि आप उनके भले के लिए कोई काम करो, राइट? क्योंकि हो सकता है लॉन्ग टर्म में पूरी लाइफ में उन्हें बहुत रिग्रेट हो, बहुत वो परेशान हो, लेकिन शॉर्ट टर्म में बस उन्हें ऐसा लगे कि हाँ ये नहीं होना चाहिए तो बिल्कुल गलत है, मेरे साथ ये होना चाहिए, ठीक है। ये प्रॉब्लम हो रही है हर जगह ओवरऑल पूरी दुनिया में। अगर आप देखोगे जो Stock market को और सपोर्ट करने के लिए गवर्नमेंट इतनी पॉलिसीज बनाती है, ओवरऑल ऐसे मेजर्स लेती है, तो यहाँ पे इन्होंने कहा कि फाइनेंशियल सेक्टर India में एक्सेसिवली रॉबस्ट है, लेकिन बाकी जो हेल्थ है इकोनॉमी की वो थोड़ी फ्रेजाइल है, सेंसिटिव हो गई है। India में Stock market का कैपिटलाइजेशन मतलब वैल्यू, Indian Stock market के वैल्यू India के जीडीपी से 40% ज्यादा है, 140% हो गया India के जीडीपी का। और जो रिकॉर्ड प्रॉफिटेबिलिटी है Indian फाइनेंशियल सेक्टर का और high levels of market cap है, और ओवरऑल रेशियो देखिए जीडीपी का रेशियो जो अभी हमने कंपेयर किया 140% हो गया। ये एक दूसरा फिनोमिनन है जिसे एग्जामिन करना चाहिए, इसके, इसको स्टडी करना चाहिए अच्छे से।
ठीक है? एंड यहाँ पे इन्होंने ये अटेंशन लेके आया डेवलप्ड इकोनॉमीज पर, जहाँ पे फाइनेंशियलाइजेशन जब हुआ था इकोनॉमी का तो गवर्नमेंट बहुत ही बड़े लेवल ऑफ़ डेट में आ गई थी, बहुत उधार लेना पड़ गया था और होता यह था कि गवर्नमेंट वेट करती थी कि जब एसेट प्राइसेस बढ़ेंगे तो ग्रोथ होगी। अब एसेट प्राइसेस बढ़ने से ग्रोथ होती है तो इनइक्वालिटी बढ़ती है, मैं बताता हूँ कैसे। मान लो आप कहो कि यार एक काम करते हैं, मैं ऐसा पॉलिसी बनाता हूँ ना कि मेरे देश में एसेट प्राइसेस बढ़ जाए। एसेट प्राइसेस बढ़ जाएँगे, सब कुछ महँगी हो जाएगी तो जो लोगों के पास एसेट्स हैं वो भी ऊपर चले जाएँगे। आप मानते हो? लोग अमीर हो जाएँगे, लेकिन ऐसा होगा नहीं, आप जानते हो। क्यों? क्योंकि India में एसेट कितने लोगों के पास है? नहीं है। India में एसेट ओवरऑल बहुत कम लोग होल्ड करते हैं। अगर आप देखोगे तो इनइक्वालिटी बहुत ज़्यादा है एसेट अगर होल्ड करने का हम डेटा देखें तो स्टेटिस्टिकली। तो जब एसेट प्राइसेस ऊपर जाते हैं तो India में सिर्फ़ जो ऊपर तबके के लोग हैं, जो मैं बोलूँगा हाई इनकम ग्रुप है और अपर हाई मिडिल क्लास लोग हैं, उनको सबसे ज़्यादा बेनिफिट होता है। उनकी प्रॉपर्टीज़ बढ़ जाती हैं, वही सेम प्रॉपर्टीज़ अब मिडिल क्लास लोअर क्लास के लिए अनअफोर्डेबल हो जाती है, वो रेंट पे ही रहते हैं। और रेंट भी बढ़ जाए तो उन्हें पे करना होगा क्योंकि ईएमआई तो वो अफोर्ड कर ही नहीं सकते इतने ज़्यादा, ठीक है। तो इससे प्रॉब्लम क्रिएट होती है। तो यहाँ पे गवर्नमेंट को इन चीज़ों का ध्यान देना चाहिए। यूएस वगैरह में ऐसी चीज़ें की गई जहाँ एसेट प्राइसेस की डिपेंडेंसी पे रखा गया ग्रोथ को, इससे इनइक्वालिटी हर जगह इंक्रीज हुई है और India एक अभी भी लोअर मिडिल इनकम कंट्री है। हमारा ओवरऑल जीडीपी अच्छा है, लेकिन हमारे यहाँ बहुत सारे लोग हैं तो पर कैपिटा हम लोग लोअर मिडिल इनकम कंट्री में आते हैं और यहाँ पे हम अफोर्ड नहीं कर सकते फाइनेंशियलाइजेशन, ठीक है। इन्होंने फेडरल रिजर्व की भी बात की, अभी हम लोग बहुत दिन से डिस्कस कर रहे हैं कि किस तरीके से ईजिंग पॉलिसी ला रहे हैं, मतलब ब्याज दर घटने वाले हैं यूएस में। फिर उन्होंने कहा कि 2008 जैसा कोई रिस्क नहीं है, ठीक है, जहाँ पे हमें देखने को मिलता है कि कैपिटल फ्लो काफी ज्यादा बढ़ा था अनप्रोडक्टिव इन्वेस्टमेंट्स में। ऐसी इन्वेस्टमेंट्स जहाँ प्रोडक्टिविटी नहीं है वहाँ भी इन्वेस्टमेंट हुए जा रहा है, पैसा बढ़े जा रहा है। तो फेडरल रिजर्व का जो रेट कट है ना, वहाँ पे अनसर्टेनिटी भी बहुत बढ़ सकती है। यस, जियोपॉलिटिकल इफेक्ट्स के कारण। इनका ये कहना है कि रेट कट से जरूरी है कि Stock MARKET में पैसा आएगा और Stock MARKET ऊपर जाएगा। आप ये नहीं कह सकते बिल्कुल भी, और इसके लिए कई लोग बहुत ज्यादा ऑप्टिमिस्टिक है, लेकिन ये बिल्कुल गलत है इतना ऑप्टिमिस्टिक रहना। इन्होंने स्ट्रेस किया कि India को ढूंढना चाहिए और एक राइट बैलेंस रखना चाहिए नेशनल इंपेरेटिव्स और इन्वेस्टर इन्वेस्टर इंटरेस्ट और प्रेफरेंसेस के बीच में। तो हमारे जो नेशनल इंपेरेटिव्स हैं और एक इन्वेस्टर है और उसके इंटरेस्ट है, इन दोनों को बिल्कुल अलग रखना चाहिए। और इसका मतलब ये भी है कि हम ग्लोबल एजेंडा सेटर बने rather than global agenda taker. हमें एजेंडा खुद सेट करना चाहिए, दूसरों से एजेंडा नहीं लेना चाहिए। कुछ एक्शंस हैं जिन्हें हम इनिशिएट कर सकते हैं अभी, जैसे कि आ, कोई इंडियन एंटिटी है, अगर वो ग्लोबल क्रेडिट रेटिंग एजेंसी बनना चाहती है तो इसका आउटकम और इम्पैक्ट ठीक है, बहुत टाइम लेगा मटेरियलाइज होने में, लेकिन बहुत बढ़िया इसका ओवरऑल हमें इफ़ेक्ट देखने को मिल सकता है। इन्होंने ये भी इम्पैक्ट एम्फेसाइज किया कि जो फाइनेंशियल सेक्टर है, इनका इंपॉर्टेंस बहुत ज़रूरी है दूसरे सेक्टर के ग्रोथ के लिए भी और हायर रिस्पॉन्सिबिलिटी भी चाहिए, क्योंकि फाइनेंशियल सेक्टर में अगर कुछ गलत होता है ना तो पूरे इसके वेव्स इसका इफ़ेक्ट सारे सेक्टर में देखने को हमें मिलता है। तो बहुत डिफरेंस है फाइनेंशियल सेक्टर में और दूसरे सेक्टर में, जहाँ पे कॉन्सिक्वेंसेस है कि क्या होता है इस सेक्टर में, इसका पूरा असर दूसरे थ्रू आउट इकोनॉमी देखने को हमें मिलता है, कभी भी। तो बहुत ही सेंसिटिव है ये जगह, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है। तो इनका कहना है कि जो डोमिनेंस है बैंकिंग सपोर्ट का टू क्रेडिट ये रिड्यूस हो गया अगर, और ये रिप्लेस हो रहा है फाइनेंशियल सेक्टर द्वारा, जहाँ पे प्रोडक्ट और पार्टिसिपेंट्स दोनों के जो वेल इंटेंडेड मूव है कंट्री के लिए है एंड जो सेक्टर है वो उसको इंश्योर करना पड़ेगा कि उसकी साइज़ और इंपॉर्टेंस ग्रो करती रहे। मतलब बेसिकली मैं बता दूँ, इसमें ये कह रहे हैं कि थोड़ा सा कॉशियस हो जाओ। Stock market को लेके हर चीज़ हमें नहीं फोकस में रखना है, जब हम पॉलिसीज़ बना रहे हैं, कुछ भी रख रहे हैं इन्वेस्टर के बारे में नहीं सोचना है, हमें कंट्री के बारे में सोचना है, नहीं तो होगा ये कि इन्वेस्टर्स एजेंडा सेट करेंगे कि कंट्री में क्या होना चाहिए, जो सही नहीं है, ठीक है, क्योंकि वो हमेशा शॉर्ट टर्म गेन्स ही फोकस करेंगे, कभी भी लॉन्ग टर्म गेन कोई नहीं सोचना चाहता। तो ये एक प्रॉब्लमेटिक चीज़ है। China wants Japan over new chip curbs China ने धमकी दी है JAPAN को इकोनॉमिक रिटेलिएशन कि हम इकोनॉमिक पॉलिसीज़ बनाएँगे ऐसी कि तुम्हें हम हर्ट करेंगे। क्यों करेंगे भाई? क्योंकि JAPAN ने क्या किया? सेल और सर्विस दोनों पे रेस्ट्रिक्शन लगा दी। किस चीज़ के? चिप मेकिंग इक्विपमेंट पे। जो इक्विपमेंट्स हम यूज़ करते हैं सेमीकंडक्टर चिप्स बनाने के लिए, इसके सेल और सर्विस पे रेस्ट्रिक्शंस लगा दी है। अगर ये चाइनीज़ फर्म्स को आप ऑफ़र कर रहे हो तो। तो यहाँ पे यूएसए से लीड कर रहा था। यूएस ने कहा कि एनवीडिया के जो एडवांस चिप्स हैं वो ये जाने नहीं चाहिए चाइना के पास यूएस से बाहर। बिल्कुल भी। ठीक है, क्योंकि आपके पास कोई अच्छी टेक्नोलॉजी है, बहुत एडवांस है तो आप चाहेंगे कि अपने जो राइवल्स हैं उनसे आप दूर रखें। बट ऑफकोर्स जो यूएस के एलाइज हैं वो भी ऐसी पॉलिसीज़ बनाएँगे। आप देखेंगे यूरोप ने ईवी पे टैक्स लगा दिया और what not ऐसे और भी बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, हमें देखने को मिल रहा है JAPAN और चाइना के बीच में स्कर्मिश अब इंक्रीज हो रहा है। चाइना यहाँ पे क्या कर सकता है, अब मैं बताता हूँ आपको। टोयोटा यहाँ पे टोयोटा ने वार्न किया है अपने ऑफिशियल्स को टोक्यो में, JAPAN में, कि बीजिंग यहाँ पे हो सकता है काफ़ी रिएक्ट कर जाए हमारे नई सेमीकंडक्टर कंट्रोल्स पर, और जो JAPAN का एक्सेस है टू क्रिटिकल मिनरल्स जो एसेंशियल है ऑटोमोटिव प्रोडक्शन के लिए, उस पर लगाम कट कर दे, कुछ उस पर रेस्ट्रिक्शंस लगा दे। अब मैं बताता हूँ दोनों चीज़ें कितनी इंपॉर्टेंट है। क्रिटिकल मिनरल्स क्या हो गई? वो चीज़ें जो ऑटोमोबाइल Manufacturing में यूज़ होती हैं ईवी में यूज़ होती है रिन्यूएबल एनर्जी में काफ़ी ज़्यादा यूज़ होती है ओवरऑल ठीक है?
अगर इस पे आप देखें तो चाइना हर जगह कंट्रोल करता है। चाइना दुनिया का सबसे बड़ा सप्लायर है, मैं बोलूँगा। India में भी जितना रिन्यूएबल इक्विपमेंट आइटम्स है, बैटरी सेल्स है, आप देखिए चाइना से इंपोर्ट होते हैं सबसे ज़्यादा। तो चाइना चाहे तो इस टाइम पे यूएस, JAPAN, India सबको बहुत ही बुरी तरीके से हर्ट कर सकता है ऑफकोर्स, बट जितनी ये लड़ाई होती है ना इनकी और ट्रेड वॉर और ये हम देख रहे होते हैं, ये ज़्यादा से ज़्यादा ना नैरेटिव वॉर होती है, सही में ये ज़्यादा कुछ कर नहीं रहे हैं। अब यूरोप ने ठीक है चालीस परसेंट का टैक्स लगा दिया चाइनीज गाड़ियों पर, तो चाइना बोल रहा है हम डेयरी प्रोडक्ट्स ढूंढेंगे, यूरोप की कंपनी की जो यूरोप के डेयरी वाली कंपनीज हैं इन पे लगाएँगे। भाई अगर लगाना है तो एक काम करो ना, आप ये सारे जो रिन्यूएबल एनर्जी और ईवी से रिलेटेड जितने भी रॉ मटेरियल्स यूरोप को एक्सपोर्ट करते हो उस पर बैन कर दो, यूरोप की हालत खराब हो जाएगी, राइट। जैसे रशिया, अगर आप देखें रशिया यूक्रेन वॉर में क्या हुआ था, नेचुरल गैस के प्राइस चार गुना पांच गुना हो गए थे। क्यों? क्योंकि रशिया ने बोला कि हम सर्विसिंग कर रहे हैं पाइपलाइन की, हम नहीं देंगे यूरोप को गैस। यूरोप में क्राइसिस आ गया था ओवरऑल, जर्मनी वगैरह में स्पेसिफिकली आप देखेंगे विंटर में वहां लोगों को बोल दिया था कि आप आठ घंटे दस घंटे से ज्यादा हीटर नहीं यूज करोगे, और जबकि वहां टेम्परेचर माइनस में होता है, ठीक है। तो इस तरीके से चाइना भी कर सकता है, बट ऑफकोर्स कोई भी इतने एक्सट्रीम स्टेप्स नहीं लेता है, क्योंकि ज्यादातर लड़ाइयां ऐसी होती है ना जो बिल्कुल दिखाने के लिए होती है, ठीक है। ये राइवलरी क्रिएट कर रहे हैं बट ये रियली अपने आप को हर्ट कर नहीं रहे हैं, कुछ फर्क नहीं पड़ रहा। तो यहाँ पे भी अगर JAPAN को ये रियलाइज, ये रियलाइज होता है कि चाइना इसे बहुत सीरियसली ले रहा है और चाइना को रियली काफी नुकसान पहुंचेगा JAPAN की इस पॉलिसी से, तो हमें हो सकता है देखने को मिले कि चाइना सही में ये रिटेलिएट करे जैसा उसने किया नहीं है, एंड इससे काफी न्यूज क्रिएट हो सकता है ओवरऑल ग्लोबली कि चाइना पे हम इतने डिपेंडेंट हैं जो हमें धमकी दे रहा है इन चीज़ों को लेकर कि वो हमारा एक्सेस कट कर सकता है, जिससे बहुत नुकसान हो सकता है इन सारी कंट्रीज का। और जब JAPAN के साथ करेगा तो यूएस को ये लगेगा कि ये JAPAN के साथ कर रहा है तो यूरोप के साथ भी कर सकता है, India के साथ भी, तो काफ़ी यहाँ पे चीज़ें कॉम्प्लेक्स हो सकती हैं। एक एडिटोरियल आर्टिकल है काफ़ी अच्छा, इसमें कुछ बहुत ही अच्छे पॉइंट्स हैं। यह है रिसर्च एंड डेवलपमेंट के बारे में कि क्यों Private sector ना India में रिसर्च और डेवलपमेंट में पैसे नहीं खर्च करता, बहुत पीछे है। और इसमें बहुत सारे अच्छे अच्छे ओपिनियंस दिए हैं, कुछ चीज़ों से मैं नहीं एग्री करता हूँ, कुछ चीज़ें बहुत ही ज़्यादा अग्रीएबल है। ओवरऑल अगर आप देखें तो India में हम लोग देखिए बहुत ही सिंपल डिबेट करते आए हैं, पहले से बोलते आए हैं कि India अपने जीडीपी का सिर्फ 0.65% खर्च करता है रिसर्च और डेवलपमेंट पे, इतना इन्वेस्टमेंट करती है गवर्नमेंट, जबकि साउथ कोरिया ऑलमोस्ट पाँच परसेंट करता है, ब्राजील भी हमसे डबल करता है, China 2.4, ताइवान 3.6। तो कई लोग कहते हैं कि देखिए आपको India को इनसे कंपेयर नहीं करना चाहिए क्योंकि जीडीपी हमारे इनके बराबर है, लेकिन per capita GDP, per capita income हमारे इनसे बहुत कम है, तो हम लोग खर्च नहीं कर सकते इतना, ठीक है, अफोर्ड नहीं कर सकते कि हम लोग इतना खर्च कर दें। ये भी बात सही है।
तो यहाँ जब बात होती है रिसर्च एंड डेवलपमेंट की, गवर्नमेंट इंक्रीज कर रही है रिसर्च एंड डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर, लेकिन ओवरऑल हम देखेंगे ना कि जो 60% of total research and development है India में, वो जाता है स्पेसिफिक जगहों पर, ठीक है। जैसे कि India में bulk of research and development जाता है डिफेंस, स्पेस, एग्रीकल्चर और न्यूक्लियर रिसर्च पर यहाँ पे, और सिग्निफिकेंट पोर्शन चला जाता है एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस के पास जहाँ पे ये रिसर्च होते हैं। तो इन अदर वर्ड्स सिक्योरिटी और रिलेटेड एरियाज जो भी हैं, फूड सिक्योरिटी और डिफेंस सिक्योरिटी, यहाँ पे गवर्नमेंट ज्यादा रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे पैसे खर्च करती है। एंड अगर आप देखें इटसेल्फ, अगर हम देखें तो यहाँ पे इकोनॉमी है डोमिनेटेड Private sector द्वारा, तो इनोवेशन और development component of R and D जो है वो Private sector से ज्यादा आना चाहिए। तो गवर्नमेंट सही एरिया में पैसे खर्च कर रही है, ये गलत नहीं है। हेल्थ केयर और डिफेंस और फूड सिक्योरिटी बहुत इंपॉर्टेंट है हमारी कंट्री के लिए, तो फंडामेंटल्स यही है हमारी इकोनॉमी की, राइट, हमारी कंट्री की। तो यहाँ पे बिजनेसेस ओवरऑल India में क्यों नहीं स्पेंड करते हैं और ज़्यादा, काफ़ी सारी चीज़ें इसमें बोली गई हैं, जैसे कि कुछ रीजंस ये बोला, बोला जाता है कि हमारे पास अप्रोप्रिएट इंसेंटिव्स नहीं है, और अगर है भी तो गवर्नमेंट के बेनिफिट्स को एक्सेस करना मतलब पहाड़ तोड़ने वाली बात आ जाती है, इतना मुश्किल है। तो under developed research and development culture भी है हमारी कंट्री में, तो लैक ऑन, लैक ऑफ इंसेंटिव्स तो आप देखेंगे ये हर इंसान इसके बारे में बात करेगा कि ये है। जितने भी एमएसएमई है फॉर इंस्टेंस जो प्रोटेक्ट करना चाहते हैं अपने इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स को, India में जिस हिसाब से कोर्ट में डिले होते हैं ना बीस-बीस साल केसेस, आपने अगर कुछ बनाया किसी और ने कॉपी कर लिया तो 20 साल तक आप केस ही लड़ते रह जाओगे, आप काम कब करोगे? तो जिसकी वजह से प्रोटेक्ट करना भी ईजी नहीं है अपने प्रॉपर्टी राइट्स को, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स की यहाँ मैं बात कर रहा हूँ, ओवरऑल पैटेंट्स की बात कर रहा हूँ, ठीक है। उसके अलावा जो कॉस्ट इन्वॉल्व है पेपर वर्क में, सर्टिफिकेशंस में, ये भी, इन्हें भी एक्सेस करना सबके बस की बात नहीं है, स्पेसिफिकली छोटे कंपनीज की अगर मैं बात करूँ। एक क्लू आता है ग्लोबल डेटा से, जो प्रोपोनेंट्स हैं ग्रेटर रिसर्च एंड डेवलपमेंट के टिपिकली कंपेयर करते हैं India को डेवलप्ड इकोनॉमीज से या फिर बहुत ही बढ़िया कंट्रीज से जैसे कि साउथ कोरिया, ताइवान, China. लेकिन जो दूसरी कंट्रीज है ना जैसे इंडोनेशिया, मैक्सिको, साउथ अफ्रीका, वो और लोअर शेयर स्पेंड करती है अपनी जीडी का, जीडीपी का, ठीक है, on research and development. Even Malaysia जो है वो 0.95% पे है, जो बहुत ज्यादा नहीं है। और ये सारी बहुत ही रिसोर्स, रिसोर्स रिच कंट्रीज है, ठीक है। एक कंट्री जो रिसोर्स रिच है ना, आप देखेंगे वो कंपैरेटिवली हमेशा कम खर्च करती है रिसर्च पे एज कंपेयर टू वो कंट्री जहाँ रिसोर्सेज कम है, ठीक है। तो जो एक्सपोजर है टू कंपटीशन ये बेस्ट पॉसिबल है जब डोमेस्टिक मार्केट ओपन हो ग्लोबल मार्केट्स को, मतलब हमारी लोकल कंपनीज ग्लोबल कंपनीज से कंपीट करे इस राइटर के मुताबिक, तो ये बेस्ट केस सिनेरियो होगा हमारे डेवलपमेंट के लिए स्पेसिफिकली रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए जो प्रोटेक्टिव एक्शन है हमारे, हम कैसे प्रोटेक्ट करते हैं हमारी कंपनीज़ को? एक तो हाई टैरिफ्स के थ्रू टैक्स लगा देते हैं काफ़ी, ठीक है? कस्टम ड्यूटी लगा देते हैं बाहर की कंपनीज़ पे। उसके अलावा नॉन टैरिफ बैरियर्स कुछ नॉन टैरिफ बैरियर्स भी लगा देते हैं, जैसे कुछ गुड्स को बैन कर देते हैं कि ये हम नहीं लेंगे, उनके लिए स्पेशल कंप्लायंस है रूल्स रेगुलेशंस बना देते हैं। तो इसकी वजह से क्या होता है कि डोमेस्टिक कंपनीज़ ना ओवरऑल बहुत कंफर्टेबल हो जाती हैं, बहुत आराम मिलने लगता है इन्हें। तो जहाँ कोई आदमी बहुत आराम में है ना, वो बहुत ज़्यादा आप कह सकते हो कि रिसर्च डेवलपमेंट इनोवेशन के बारे में नहीं सोचेगा। तो जब आप पहले ही ब्लॉक कर देते हो ना बाहर की कंपनीज़ को तो ऐसा नहीं है कि हमारी कंपनीज़ फिर एक्साइटेड हो जाती है कि काम करते हैं, वो यहाँ पे काम नहीं कर सकते हैं, हम देखते हैं कि उन्होंने क्या क्या इनोवेशन किया है और उसको India में इंप्लीमेंट कर देंगे। नहीं, वो सोचते हैं चलो ठीक है, अब ये दस साल, बीस साल नहीं आएँगे, आराम से बैठ के हम पैसे कमाते हैं, खर्च करने की कोई ज़रूरत नहीं। ओवरऑल आर्टिकल में ये पॉइंट कर रहा है आर्टिकल। तो <clears throat> अगर आप देखें ये जो सेम डोमेस्टिक फर्म्स हैं, अगर ये कम्पीट करने लग जाए ना ग्लोबल मार्केट से, तो इन्हें रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे खर्च करना होगा, डेवलप करना होगा ग्लोबली ओरिएंटेड प्रोडक्ट्स, कॉस्ट को कम करना होगा और क्वालिटी को बढ़ाना होगा। तो इनका कहना है कि इनको कम्पीट करवाओ इंटरनेशनल प्लेयर्स से। लेकिन जो लार्जर इंडियन फर्म्स है ना, स्पेसिफिकली Manufacturing में और टिपिकली जो स्मॉल प्लेयर्स हैं ग्लोबल मार्केट में, इवन आईटी सेक्टर की भी बात करें अगर, तो इन्फोसिस, टीसीएस जितनी कंपनीज है ना, इनको रिसर्च एंड डेवलपमेंट से कुछ ज्यादा फायदा होता नहीं है, क्योंकि इन ये प्रोडक्ट्स बना ही नहीं रही है, ये बिजनेस सर्विस प्रोवाइड कर रही है। They are not competing with Microsoft, ठीक है। माइक्रोसॉफ्ट प्रोडक्ट्स बना रहा है, इनोवेशन कर रहा है, एआई में काम कर रहा है, ऑपरेटिंग सिस्टम है, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस है, बहुत सारे सॉफ्टवेयर है। इन्फोसिस के कितने सॉफ्टवेयर आप, आपके, आपके लैपटॉप में, आप बताओ। टीसीएस के कितने सॉफ्टवेयर आपके लैपटॉप में नहीं है, क्योंकि ये बिजनेस सर्विस प्रोवाइड करती है ये। तो इनोवेशन करके इनको कुछ ज्यादा फायदा होता नहीं है ओवरऑल, तो ये ज्यादा गोल इनका रहता भी नहीं है इनोवेशन के ऊपर। बहुत सारे फर्म्स हैं in most industry segments in India, तो ये डोमेस्टिक कंपटीशन जो है इसकी वजह से ग्रेटर रिसर्च एंड डेवलपमेंट क्यों नहीं होता? क्योंकि India में बहुत सारी कंपनीज एक दूसरे से जो कम्पीट कर रही हैं। तो इसके दो आर्ग्यूमेंट है। सबसे पहला कि जो डोमेस्टिक कंपटीशन है वो ज़्यादा है ही नहीं। India में ओलिगोपोलीज हैं या मोनोपोलीज है, मतलब तीन चार कंपनीज हैं मिलके वही पूरा मार्केट चला रही है बस। तो ये क्या करती हैं, ये बस प्राइस पे ओवरऑल एक दूसरे का पूरा सपोर्ट करती हैं, ठीक है, कि प्राइस वो मेंटेन कर रही है हाई ओवरऑल, और ये इनोवेशन वगैरह पे ज़्यादा नहीं खर्च करती। इस आर्टिकल में, इस आर्टिकल का ये भी कहना है कि इंडियन एंटरप्रेन्योर जो है ये शॉर्ट साइटेड हैं थोड़ा, और ये करंटली विजिबल मार्केट्स पे फोकस करते हैं रादर देन अनसर्टेन और अनप्रेडिक्टेबल रिजल्ट्स पे पैसा लगाने के, जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट में पता नहीं रिजल्ट आए ना आए, रिसर्च सही हो या ना हो, राइट। आप ये कह नहीं सकते कि आप रिसर्च शुरू कर रहे हो तो इसका आपको रिजल्ट मिलेगा ही मिलेगा।
तो दोनों आर्ग्यूमेंट्स के ना काफी मेरिट है और डीपर एनालिसिस की जरूरत है। जितने भी India में बड़ी कंपनीज है ना, वो खूब प्रॉफिट कमा रही हैं, स्टेबल है उनका प्रॉफिट और ग्रो कर रहा है बड़े लंबे समय से, और आगे भी एक्सपेक्टेशन है ग्रो ही करता रहेगा, ठीक है। तो इनके पास कोई इंसेंटिव ही नहीं है कि ज़्यादा रिसर्च और डेवलपमेंट इन चीज़ों पे ज़्यादा पैसे खर्च करें, ठीक है। हायर अर्निंग वैसे भी एक्सपेक्टेड है। एंड ओवरऑल अगर देखें कि इसके यही ये, ये भी एक्सप्लेन करता है ये फैक्टर कि क्यों प्रॉफिटेबल और कैश रिच इंडियन फर्म्स ना कभी भी दूसरी कंट्रीज में ना इन्वेस्ट नहीं करना चाहते हैं, क्योंकि प्रॉफिटेबिलिटी और ग्रोथ India में काफी बढ़िया मिल रहा है इनको। बाहर अगर ये इन्वेस्ट करेंगे ना तो प्रॉब्लम ये है कि इन्हें इनोवेशन बहुत अच्छे लेवल पे करना पड़ेगा और कम्पीट करना पड़ेगा बाहर की कंपनी से। अब जैसे कुछ सारे सेक्टर ऐसे नहीं है, मैं बता दूँ ओवरऑल ये जो राइटर ने पुट आउट किया है यहाँ पे, लेकिन आप हमारे कार के टू व्हीलर सेगमेंट देखो, टू व्हीलर ऑटोमोबाइल बाहर कम्पीट कर रहा है हर एक बाइक की कंपनी से, टू व्हीलर कंपनी से। मैं फोर व्हीलर की बात नहीं करूंगा, उसमें हम लोग काफी पीछे हैं अभी, बट यस टू व्हीलर में we are doing very good. और ऐसे और भी हमारे बहुत सारे सेक्टर्स हैं जो अब इस ट्रेंड को चेंज कर रहे हैं, तो ये बोलना कंप्लीटली सही नहीं होगा जो इस आर्टिकल में लिखा है, मैं इसे पूरी तरीके से अग्री नहीं कर सकता। तो overall in other words it is not only research and development incentives जिससे ग्रेटर इनोवेशन और प्रोडक्टिविटी आएगी, लेकिन कंपटीशन बढ़ेगा तभी नीड फॉर इनोवेशन भी आएगा India में। अब यहाँ पे मैं बात कर रहा था ओलिगोपोली की। आपने देखा होगा यहाँ पे हमने यूज किया कि India में तीन चार ही कंपनीज है सेक्टर में, एक एक सेक्टर में, जो बिना कंपटीशन के भी आराम से बढ़िया इनका ग्रोथ होता ही रहेगा, इनको कुछ करने की जरूरत नहीं है, ये पैसे कमाएंगे, इनको पता है, तो इनोवेशन की जरूरत नहीं है। यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ सीमेंट इंडस्ट्री की, और सीमेंट भी एक ओलिगोपोली है, ठीक है। तो ये आप कनेक्ट कीजिए इस चीज को। सीमेंट मैन्युफैक्चर क्या कर रहे हैं, प्राइस बढ़ा रहे हैं सीमेंट के, ठीक है। ओवरऑल सीमेंट का डिमांड घट रहा है, तो हम लोग डिमांड सप्लाई का रूल क्या पढ़ते हैं कि किसी चीज की डिमांड अगर कम हो जाए ना तो प्राइस भी कम हो जाती है। यही तो मार्केट फोर्सेस है। लेकिन मार्केट फोर्सेस तो जब मार्केट सही रहे तभी तो अप्लाई होंगी, लेकिन जहां मोनोपोली है, जहां ओलिगोपोली है, वहां पे ऐसा नहीं होता। अब देखो सीमेंट इंडस्ट्री में क्या है, सीजनल फैक्टर की वजह से कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी कम हो गया, ठीक है। ओवरऑल सीमेंट कंपनीज क्या कर रही है कि सीमेंट के दाम बढ़ा दे रही है इसीलिए, ठीक है। जो वीक डिमांड है ओवरऑल, इसकी वजह से सीमेंट नहीं बिक रहा, तो इनका वॉल्यूम कम हो रहा है, तो प्रॉफिट को बढ़ाने के लिए क्या कर रहे हैं, सीमेंट के दाम बढ़ा रहे हैं। तो आप ऐसा कर सकते हो कि आपका प्रोडक्ट कम बिक रहा हो तो आप अपने प्रोडक्ट के प्राइस बढ़ा दो, ये सब कर सकते हो अगर आपके पास मोनोपोली है और आपके पास या फिर ओलिगोपोली है, जहां पे आपको पता है कि आप दाम बढ़ाओगे तो सब बढ़ा देंगे, क्योंकि दो तीन चार ही लोग हैं जो इसमें कोऑपरेट करके चलते हैं। तो इंडस्ट्री में हमें देखने को मिल रहा है कि टॉप फाइव जो है वो गेन कर रहे हैं aggregate market share large capex की वजह से। सीमेंट इंडस्ट्री में जितना आप कैपिटल इन्वेस्ट करोगे उतना ज्यादा आपको मार्केट शेयर मिलेगा।
और अब सीमेंट इंडस्ट्री ऐसी हो गई है कि जितनी कंपनीज़ थी ना, वो सारी मर्ज हो गई हैं, किसने किसी को खरीद लिया है और अब मुश्किल से दो तीन बड़ी कंपनी बची हैं दैट्स इट कोई छोटी कंपनी सरवाइव ही नहीं कर पाई, ठीक है? तो सीमेंट प्राइसेस हमें देखने को मिल रहा है कि करेक्ट हो रहा है month on month from November 2023 से जुलाई तक। लगातार सीमेंट के प्राइसेस नीचे आते रहे क्योंकि कंपटीशन बढ़ता रहा, ठीक है? अडानी ग्रुप भी आ गया सीमेंट के काम में। तो डिमांड कम था, कंपटीशन ज़्यादा था तो प्राइस घटता रहा। तो all India cement price down था बाय थर्टीन परसेंट जुलाई में फ्रॉम पीक इन अक्टूबर। तो सीमेंट के दाम घटते रहे जैसे जैसे कंपटीशन बढ़ रहा है। साउथ इंडिया में तो डेकेडल लो पे चला गया था, मतलब पूरे पूरे दशक के दस साल के लो पे था सीमेंट का ओवरऑल प्राइस अगर आप देखें तो। कंपनीज़ जो है उन्होंने प्रॉफिटेबिलिटी भी बहुत वीक दिखाई, ठीक है। एवरेज प्रॉफिट टन भी जो पर टन नाइन परसेंट नीचे था और उसके स्टॉक प्राइसेस में भी आप देखेंगे सीमेंट के प्राइसेस में अभी करेक्शन आई, आप खुद चेक कर सकते हैं। तो सीमेंट इंडस्ट्री है ये एक्सपेक्ट कर रही है छह से आठ परसेंट ग्रोथ ओवरऑल नेक्स्ट अगले छह महीने से एक साल में। और जो डिमांड था सॉफ्ट था इलेक्शंस की वजह से, हीट वेव की वजह से, लेबर शॉर्टेज की वजह से। और अर्ली मानसून आए, मानसून में भी हम लोग इंडिया में नहीं करते कंस्ट्रक्शन, ठीक है, बहुत प्रॉब्लम होती है। अगर पावर और fuel cost, freight cost stable रहते हैं ना, तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट वापस से बढ़ना चाहिए सीमेंट इंडस्ट्री का। कैपेसिटी भी जो है वो काफी बढ़ रहा है, ओवरऑल कंपनीज खर्च कर रही है। टॉप फाइव कंपनीज जो है ओवरऑल इनका कैपेसिटी शेयर फोर्टी सेवन परसेंट था, ठीक है। एंड यहाँ पे एनालिस्ट जो है वो कट कर रहे हैं aggregate operating profit estimate companies के लिए, क्योंकि सीमेंट प्राइसेस और लोअर रह सकते हैं क्योंकि डिमांड इतनी ज्यादा वीक हो गई और कंपटीशन इतना बढ़ गया नए प्लेयर्स के आने की वजह से। तो सीमेंट इंडस्ट्री में पहले बहुत कम प्लेयर्स थे, अडानी ग्रुप के आने के बाद हुआ ये कि ओवरऑल एक प्लेयर आया जो बहुत ही सारे ग्रुप्स को उन्होंने खरीद लिया। आप देखिए अडानी ग्रुप दो साल में कितने सीमेंट कंपनीज को खरीद चुका है। तो इससे क्या हो रहा है, अब नए प्लेयर्स के आने की वजह से कंपटीशन इंक्रीज हो रहा है, नहीं तो पहले ये काफी बढ़िया प्रॉफिट और ग्रोथ एंजॉय कर रहे थे अभी तक और आगे भी करेंगे, बट ये बिल्कुल टेम्परेरी है। तो इंडिया में देखिए स्टॉक मार्केट इन्वेस्टर्स तो तस से मस नहीं होंगे, उन्होंने सीमेंट इंडस्ट्रीज में बढ़िया पैसा अभी भी लगाया है। तो हमें एनालिस्ट भी हमारे ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आगे जो है सेक्टर के प्रॉस्पेक्ट्स पॉजिटिव ही रहेंगे। ज्यादातर सीमेंट स्टॉक्स ने करेक्शन देखे एक्सेप्ट तीन के, अल्ट्राटेक, इंडिया सीमेंट्स और रैमको, जो अभी भी पॉजिटिव है, नीचे नहीं गए। Tamil Nadu set to become India's destination AI. Tamil Nadu destination AI बन रहा है। आप जिस भी स्टेट में हैं, आप अपने स्टेट गवर्नमेंट से पूछे कि भाई हम कौन सा डेस्टिनेशन बन रहे हैं। Tamil Nadu में प्रोजेक्ट्स कौन कौन से आ रहे हैं, Google, PayPal, Applied Materials, Amazon Web Services और, और बहुत सारे कंपनीज हैं जो Tamil Nadu में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सेटअप कर रही हैं। गूगल बहुत ही बड़े बेट कर रहा है स्टेट पे लॉन्ग टर्म के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में। अगर आप सोर्सेज के आ, को स्टडी करें यहाँ पे और डेटा भी देखें, गूगल और गवर्नमेंट मिलकर करीब 20 लाख यूथ को ट्रेन करेंगे एआई में Tamil Nadu में स्पेसिफिकली। और India में हर साल पंद्रह लाख इंजीनियर्स पास आउट होते हैं, उनमें से सत्रह परसेंट तो Tamil Nadu से होते हैं। तो हाईएस्ट शेयर इसी स्टेट का है। तो ये एआई के स्किल्स को लेकर ट्रेन करेंगे अपने सारे यूथ को और इंजीनियरिंग कैंडिडेट्स को और Tamil Nadu को ये एज अ हब बनाएँगे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का। तो आप ज़रूर अपने स्टेट पे फोकस कीजिए कि आपका स्टेट किस चीज़ का हब बन रहा है। It's time कि हम ऐसे क्वेश्चंस पूछे और ऐसे क्वेश्चंस को मेन स्ट्रीम में लेकर आए रादर देन जो बकवास चीज़ें हम लोग इलेक्शंस में डिस्कस करते हैं कि ओवरऑल क्या इन्वेस्टमेंट्स हमारे स्टेट में आ रही है, कौन सी कंपनीज़ आ रही हैं, किस चीज़ पे हमारा स्टेट फोकस कर रहा है। Manufacturing PMI is three month low in August. मैं कई बार बता चुका हूँ, पीएमआई होता है परचेजिंग मैनेजर्स इंडेक्स। ये बताता है कि Manufacturing एक्टिविटी सही में आपकी इकोनॉमी में बढ़ रही है या घट रही है। और इसमें आपको ये चेक करना है कि 50 से कितना ऊपर जा रहा है, ठीक है, पीएमआई का डेटा। जैसे अभी 57.5 चल रहा है, पहले 58.1 था, तो ओवरऑल 50 से ऊपर जाए तो ये एक्सपांड कर रहा है, 50 से नीचे जाए तो इसका मतलब ये कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, Manufacturing एक्टिविटी एक्चुअली कम हो रही है। तो जितने भी Manufacturing सेक्टर में लोग इन्वेस्ट करके बैठे हैं, दे विल बी हैप्पी कि यस डेटा अभी भी बहुत बढ़िया आ रहा है। Gadkari prods state to agree to a 12% GST on flex fuel vehicles. Union Minister of Road और ट्रांसपोर्ट Nitin Gadkari जी ने प्रपोज किया है कि जितने भी स्टेट्स है ना, वो कंसेंट कर लें कि वो जीएसटी को 12% पे ले आए फ्लेक्स फ्यूल व्हीकल्स के लिए। और इन्होंने कहा है मैं मनाने की कोशिश करूँगा सारे स्टेट्स को कि 12% का जो जीएसटी रेट है ना, ये एक्सेप्ट करने सब। अब 12% का रेट किस पे एक्सेप्ट एक्सेप्ट करने की बात हो रही है? बात हो रही है फ्लेक्सी फ्यूल की। कौन फ्लेक्सी फ्यूल कौन सा है भाई? पेट्रोल डीजल का नाम सुना है, सीएनजी का नाम सुना है, तो मैं आपको बता देता हूँ फ्लेक्सी फ्यूल्स क्या है। ये वो गाड़ियाँ हैं जो एक से ज्यादा टाइप ऑफ फ्यूल पे चल सकती है। जैसे मिक्सचर होता है blend of petrol and ethanol. Ethanol के बारे में मैं काफी बार बात कर चुका हूँ इन्वेस्टमेंट पर्सपेक्टिव से भी। ओवरऑल काफी सारे व्हीकल मैन्युफैक्चरर्स हैं जैसे बजाज, TVS, Hero, इन्होंने ऐसे मॉडल डेवलप किए हैं जहां पे फ्लेक्स इंजन है जो 100% एथेनॉल पे भी चल सकते हैं। यस, पेट्रोल डीजल की जरूरत नहीं है। एंड बहुत ज़रूरी है फ्लेक्स फ्यूल हमारे India के लिए इस वक्त। एंड जितने भी मैनेजिंग डायरेक्टर हैं टाटा, सुजुकी, टोयोटा के, उन्होंने डिसाइड किया कि वो फ्लेक्स इंजन कार स्टार्ट करेंगे कंट्री में। यस, तो ये नए फ्यूल वाले इंजन India में आने शुरू हो जाएँगे, जिसकी वजह से यहाँ पे स्टेट्स को ये मनाने की कोशिश कर रहे हैं कि टैक्स इन पे कम कर दो ताकि लोग खरीदें इसे। एथेनॉल ब्लेंडिंग परसेंटेज इंक्रीज हो गया है 1.5% से 15% 2024 में, ऑयल मिनिस्टर का ही कहना है। और टारगेट है कि 20% हो जाए 2025 तक। इन्होंने ये भी नोट किया कि जो कंट्रियां इंपोर्ट करती है अप टू 22 लाख crore worth of fossil fuel, इससे बड़ा नुकसान होता है India का, ठीक है ना। तो एक ऐसा भी दिन आएगा जिसमें हम ये इंपोर्ट को कम कर देंगे। तो कुछ स्पेशल फ्यूल लॉन्च हुआ है पेट्रोल पंप पे, जैसे आप रीड कर सकते हैं ई वन हंड्रेड, इसके अलावा ई ट्वेंटी पेट्रोल। तो ये सारे क्या है, यहाँ पे एथेनॉल मिक्स ब्लेंडेड पेट्रोल है जो यूज हो रहे हैं गाड़ियों में। तो वी हैव टू सी कि क्या स्टेट्स ये पॉलिसी अडाप्ट करते हैं और इससे काफ़ी फ़ायदा होगा ओवरऑल हमारे जो ग्रीन एनर्जी पॉलिसीज़ हैं और ग्रीन इनिशिएटिव्स हैं उसमें। As growth slows, RBI may pivot to rate cuts from October. Reserve Bank of India हो सकता है रेट कट शुरू करे नेक्स्ट मंथ से as inflation in the edges lower and economic growth weakens, investment bank said on Monday. तो नोमुरा एक इन्वेस्टमेंट बैंक है जो एक्सपेक्ट कर रहा है, बहुत ही मैं बोलूँगा ये तो सबसे पहले इसने इस तरीके के स्टेटमेंट्स दिए होंगे शायद कि अक्टूबर से हो सकता है आरबीआई रेट कट करने की बात करें, India में ब्याज दर को घटाने की बात करें, तो यहाँ पे हो सकता है करीब 100 बेसिस पॉइंट का हमें रेट कट देखने को मिले फ्रॉम अक्टूबर टू मिड 2025, जो फोरकास्ट था 75 बीपीएस का उससे ज़्यादा। तो एक इन्फ्लेक्शन आएगा India के मॉनेटरी पॉलिसी में एंड ये शैलो नहीं होगा बल्कि बढ़िया बड़ा रेट कट देखने को मिलेगा। तो आप सबके लिए बहुत गुड न्यूज़ है ये, जो भी लोन्स हैं जिनके पास भी आपके लोन सबके सस्ते होने शुरू हो जाएँगे हो सकता है इसी साल से। सो, आपके स्टूडेंट्स लोन्स हैं, होम लोन्स हैं, कार है या बाइक है, इन सारी चीज़ों में आपको काफ़ी बेनिफिट मिल सकता है। जो डे-, डेटा रिलीज किया गया है फ्राइडे को वो दिखाता है कि जीडीपी 6.7% के रेट से ग्रो की है, तो ओवरऑल डिक्लाइन देखने को मिला है हमें यहाँ पे, वीकर था एक्सपेक्टेशन से। एंड यहाँ पे इलेक्शन और बाकी सारी चीज फैक्टर्स को भी यहाँ क्रेडिट दिया जा रहा है इस चीज़ को लेके। बट लास्ट मंथ हमने देखा कि आरबीआई ने अपना पॉलिसी रेट अनचेंज रखा नाइन्थ मीटिंग के लिए कंसेक्यूटिवली। और अब तो यूएस का भी अगर आप डेटा, डेटा देखें तो यूएस भी क्या कर रहा है यहाँ पे, यूएस ने भी Rate Cuts अनाउंस कर दिए हैं सितंबर से, तो वहां पे ब्याज दर घटने शुरू हो जाएंगे। तो India पे भी अब प्रेशर रहेगा कि हमें Rate Cuts देखने को मिले। और Rate Cuts हम, Rate Cuts हमारे इसलिए नहीं आ रहे थे ना क्योंकि हमारे यहाँ फूड Inflation बड़ा ही स्टबन है, बहुत जिद्दी हो गया है। फूड Inflation घट ही नहीं रहा, ये दाल, पल्सेस, वेजिटेबल्स, इनके दाम ऐसे बढ़ जा रहे हैं, इतने ज़्यादा बढ़ जा रहे हैं कि आरबीआई परेशान है इनकी वजह से। तो ये एक रीज़न है जहां हमें देखना होगा कि अगर ये स्टेबिलिटी रहती है, महंगाई दर नहीं बढ़ता, तो सबके लिए गुड न्यूज़ आएगी कि हमारे ओवरऑल क्रेडिट सस्ते हो जाएंगे, हम पैसे थोड़े सेव कर पाएंगे हमारे जो हम ई एम आईज में पे कर रहे हैं उससे। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो ज़रूर इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।